आज हम बात करने वाले हैं कि Lock Screen Par अपनी Photo Kaise लगा सकते हैं, आइए जानते हैं। तो Lock Screen Par अपना फ़ोटो सेट करने के लिए आप अपने फ़ोन की गैलरी को ओपन करिए और गैलरी में आने के बाद अब उस फ़ोटो को सेलेक्ट करिए, यानी कि उस फ़ोटो पे क्लिक करिए जो कि आप Lock Screen Par लगाना चाहते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर इस फ़ोटो को हम अपनी Lock Screen Par लगाएंगे तो इस पर क्लिक करेंगे। फ़ोटो पे क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ कुछ ऑप्शन आएंगे। एक ऑप्शन आएगा थ्री डॉट का, यानी कि तीन डॉट का, या फिर एक ऑप्शन आएगा मोर ऑप्शन के नाम से, और ये ऑप्शन आपका ऊपर हो सकता है, तो इस पे आप क्लिक करिए। अब क्लिक करेंगे तो कुछ ऑप्शन आ जाएंगे, add to album, adjust, protective watermark, एक ऑप्शन आएगा सेट एज वॉलपेपर। तो यहाँ पर Lock Screen Par Photo लगाने के लिए यानी कि सेट करने के लिए सेट एज वॉलपेपर पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद अब ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप अपने फ़ोटो को अगर इस टाइप से छोटा बड़ा करना चाहते हैं, जूम इन जूम आउट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं, अब नीचे एक ऑप्शन आएगा अप्लाई। अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करिए। अब आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब नीचे एक ऑप्शन आप देख सकते हैं अप्लाई। अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करिए और अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आएंगे तीन ऑप्शन, एक आएगा Lock Screen के लिए, एक आएगा होम स्क्रीन के लिए और एक ऑप्शन आएगा होम स्क्रीन Lock Screen दोनों पर लगाने के लिए। तो हमें Lock Screen Par सेट करना है तो सेट एज Lock Screen पे क्लिक करेंगे। अब उसके बाद थोड़ा सा वेट करिए और आप देख सकते हैं Lock Screen Par आपका फोटो लग जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं Lock Screen Par हमारा फोटो सेट हो चुका है। तो इस तरह से Lock Screen Par Photo लगा सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।